हलो अब्रिवन यदि आप निमसेट का प्रेशन कर रहे हैं और निमसेट टार्गेट है 24 25 26 तो इस सेशन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कुछ इंपॉर्टेंट बात है आपके साथ डिसक्रस करूंगा न्यू बाच कब से स्टार्ट हो रहा है वो डिसक्रस करूंग इंक्लूडिंग अगर आप सेल्फ स्टेडी कर रहे हैं तो क्या-क्या बातों का ध्यान रखना है अभी हम सबसे पहले बात करें निमसेट 23 पेपर को देखें यह हम पीछे के किसी पेपर को देखें तो निमसेट में काफी सर्प्राइज मिलती एक बात दूसरी बात बढ़ेंगे यानि इस बार वो बच्चा भी जिसका रेशन लेवल पर वन यह यह मैस है वन से मिस्टर मैसे वह इलेजीबल मैस यह स्टेटिस्टिक्स का अभी तक ऐसा नहीं था कि कॉमर्स वाला बीकॉम वाला बच्चा भी दे सकता था पर आप दे सकता है वह शर्त है कि वन यह मैस किया स्टेटिस्टिक्स होना चाहिए चलिए आप बात करते हैं कि क्या क्या चीज़ें जो इंपॉर्टेंट है अगर आप निमश्ट करेक्ट करना चाहते हैं देखिए जब भी एक सबसे इंपॉर्टेंट बात है जो हर बच्चा मुझसे पूछता है कि सर हम कब से करें मैं बोलता हूं जिस दिन आपने सोच लिया कि आपको MCA में जाना है या कंप्यूटर फीड में केरियर बनाना और आपको पता है कि किस तरह से बनाया जा सकता देन स्टार्ट प्रप्रेशन सेम डे जैसे अगर आप ये सेशन सुन रहे हैं नाव स्टार्ट अगर का सिले बस भी हो गया तो क्या होता है कि हम जब पहले से प्रप्रेशन कर रहे होते हैं तो हमें बाद में उसका फायदा मिलता है कॉलेज का प्रेशन नहीं आता बट माल लिजे आप 24 के लिए टार्गेट कर रहे हैं कोई दिक्कत नहीं है अभी भी आपके पास वन यहर का स टेस्टिंग मॉडूल है वो इस तरह से कि कोई रीजन ही नहीं कि आपका परफॉर्मेस ना है बस एक ही चीज़े जो मैं बोल सकता हूं कि मैं आपको जिस दंग से ट्रेंड करूंगा जो चीज़े आपको पढ़ाऊंगा जो टेस्टिंग लूँगा वो सब मैं अपने सब्सक्राइब होती है तो आप लोग इस बात को समझें कि यह पक्का है कि जो पढ़ाया जाएगा जो मट्रियल दिया जाएगा वैसे ही पेपर आएगा बट एक्जाम नेशन हॉल में तो आपको ही परफॉर्म करना है अब बात करते हैं नए बैच की तो नया बैच जो है सब्सक्राइब और 20 जून से स्टार्ट हो रहा है जो कि 24 25 26 के लिए होगा अगर आप माल लेजिए क्लास्रूम को जोइन करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको भॉपाल आना होगा आप भॉपाल क्लास्रूम को जोइन कर सकते हैं होल्डे आप यहां पर रहेंगे पर दे क्लासे अटेंड करेंगे इसके लाव आप अपनी सेल्फ स्टेडी करेंगे और भॉपाल आने के लिए आपको कुछ भी नहीं देखना है यहां होश्टस वगेरा सब तुरंत ही मिल जाते हैं अबिलेबल हैते हैं इंपिटर्स गुरू कुलों ने बात कर रखिए वह आपको भी होगा जिसमें की आपको रेगुलर क्लासे मिलेंगी टू स्टेडी मट्रियल वीकली संडे टेस्ट और इंपिटर्स गुरू कुल हर साल बहुत सारी चीजों में चेंज करता है जैसे अभी से मैंने इस बार प्लान किया हुआ और वह हो जाएगा पहले वीक से कि आपको सब्सक्राइब और जो वीकली संडेस्ट होगा मैस के साथ सथ रीजनिंग का भी आपका टेस्ट होगा रीजनिंग और कॉंट का आप सपोस्ट पूर रहे हैं तो मैं आपको एक सजिशन दूंगा कि सेल्फ कर रहे हैं तो भी आप एट लीज टेस्स इस अभी से जोईन यह पर सही समय पर लेने से ही उसके अच्छे result आते हैं फिर मैं बोलूँगा कि अब ऐसा यह एक्जाम नहीं है निमसेट कि जिसमें देखिए आप हर साल देखें तो ट्रेंड आपको देखके समझ में आता है तो ऐसे में हम यह ना करें कि आरे अभी करते हैं अभी करते हैं क्योंकि जितना time कम होता जाता है उतना आपके उपर प्रेशर बढ़ता जाता है तो 24 वाले बच्चों को मैं बता दूँ कि यह 20 जून से स्टार्ट होगा जनवरी तक इसका पहला फेस खतम होगा यानि हम एक बार पूरा syllabus कम्प्लीट करेंगे और उसके बाद कोई क्रिविजिन करेंगे 24 या 25 वालों के लिए 2-3 टाइम syllabus होगा फॉर्मूला बड़ा सिंपल है कि जितने ज्यादा syllabus के राउंड होते हैं उतनी पर्फॉर्मेस अच्छी आती है अब बात आती है कि जैसे मैं यह session ले रहा हूं तो आपके दिमाग में आ सकता है कि impetus गुरू को जोइन करना है या आधर इंस्टूट मैं आपको आज एक बात बोलूँगा आज सब चीजे ओपन हैं आप जहां पर भी जॉइन करें बस एक चीज देखें कि सबसे पहले तो जहां पर भी आप जॉइन कर रहे हैं वहां के टीचर के साथ आपका फ्रिक्वेंसी लेवल कैसा है किस तरह की टेस्टिंग किस तरह का मठेल है दूसर जो भी कम भी लगा पर वो पैसा भी गया फिर आप दे तो ऐसा मत करिए आपकी लाइफ है आपका केरियर है बैस चुनी जैसे आप आप जब कॉलेज में जाएंगे आप सब का ड्रीम होता है कि आप एनाइटी तुरिची जाएं सूरतकल जाएं या इलावाज जाएं जब महनत कर रहे हैं तो ऐसे में जब आप हर जगे अच्छा सोचते हैं तो एजूकेशन में भी में बोलूँ कि कॉलिटी जूकेशन लोग क्योंकि इंपिटर्स गुरुकुल नॉट अली पढ़ाने के लिए जाना जाता पढ़ाया तो अच्छा जाता है यह माइस रिजनि हैं कैसे आप अपने आपको आगे आने वाले जिन्दगी में तयार कर सकते एक बात और बोलना चाहूंगा कि जिन बच्चों ने कम प्रप्रेशन के साथ अभी 23 का पेपर दिया था और बाइचा नहीं किया और अगर आपका मने कि ड्रॉप लेना दे कि ड्रॉप लेना है य को मन में कोई शंका है ना लो आप वो आपका डिसियन है और आप इस बात को ध्यान रखके चलिए कि जो भी करें वह बैस करें यहीं बोलूंगा तो 28 जून से जो बैस स्टार्ट हो रहा है उसको आप एस सून एस पॉसिप्शन में लिंक दिये हुए है उस लिंक को क्लिक कर करके आप इस ऑनलाइन बैस से जोड़ सकते हैं या उनलाइन और अगर क्लास्रूम में आना है तो डिक्स्रिप्शन पर जो नंबर है उन पर आप मैसेज करिए फोन करिए कई बार फोन पिक नहीं होता तो ऐसे में आप उतना मैसेज ड्रॉप करके छोड़ दीजिए आपको रिस्पॉंस बिलकुल मिलेगा और आप अभी से समय रहते हुए पढ़ाई करिए जिससे कि आप एक अच्छा रेजल्ट दे सकें थैंक्यू एंड अल दे बेस्ट